शासकीय आयुर्वेदिक महाविद्यालय चिकित्सालय रायपुर में एक साल का सर्टिफिकेट कोर्स निकाला गया है, जिसको लेकर के बहुत सारे मतलब अभी आवेदन मंगाया जाना है, तो उसके बारे में मैं इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ। आप Ayurveda pharmacist के कितने पोस्ट है और पंचकर्म सहायक के कितने पोस्ट है और इसमें सीट कितने कितने उपलब्ध है S T S C O B C और जनरल के लिए, और इसका फीस कितना लगेगा फार्म का, और इसका कोर्स ड्यूरेशन कितना है, और एक साल के कोर्स रहेगा उसका फीस कितना रहेगा कैटेगरी वाइज, वो भी बताने वाला हूँ, और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं वो सारा चीज़ भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और इसको कैसे फार्म भरना है, ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन या फिर बाई पोस्ट के माध्यम से या फिर कॉलेज में आके सबमिट करना है, ये सारा चीज़ इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगा। और इसकी कोर्स कंप्लीट होगी उसके बाद आपको कितने से कितने सैलरी मिलने वाली है जब जॉब करेंगे, और इसका जॉब कहाँ कहाँ पे मिलेगा, शासकीय हॉस्पिटल्स में या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल्स में। बिल्कुल अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हैं और ग्रेजुएट भी हैं और आपको किसी तरीके की जॉब की तलाश है और जिसमें अच्छी खासी सैलरी हो पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के जो एवरेज में, तो इस तरीके का अगर सोच लेकर के आप चल रहे हैं और आप बहुत सारा जॉब की तलाश में घूम रहे हो, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही काम आने वाला है। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिए और मैं एक एक करके सारा जानकारी देते जाऊंगा, और ये कोई बताता नहीं है। है गाइस, वापस से एक नए वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं शासकीय आयुर्वेद महाविद्यालय चिकित्सालय रायपुर की वेबसाइट में जो नोटिफिकेशन आया है, जिसमें Ayurveda pharmacist के तीस सीट है और पंचकर्म आयुर्वेदा सहायक के तीस सीट है, उसके लिए एक साल का कोर्स ड्यूरेशन होता है और ये सर्टिफिकेट कोर्स है, जिसको करने के बाद आप किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट हॉस्पिटल में पंद्रह हज़ार से लेकर के बीस हज़ार तक की नौकरी आप कर पाएंगे। तो इस तरीके से अगर आप जस्ट अभी ट्वेल्थ पास आउट है और किसी तरीके का एक साल का कोर्स कंप्लीट करके पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार तक की सैलरी वाली जॉब करने की सोच रहे हो, इस तरीके का अगर आप माइंड में लेकर के चल रहे हो, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो बिल्कुल आप इस वीडियो को स्किप करके मत जाइएगा और लास्ट तक बने रहिए, और इस वीडियो को लास्ट में आप शेयर भी कीजिएगा ताकि उन ज़रूरतमंदों तक ये वीडियो बराबर टाइम पे पहुँचे। मैं इसमें बताना चाहूँगा सबसे पहले Ayurveda pharmacist के कितने और पंचकर्म सहायक के कितने सीट उपलब्ध हैं और फार्म भरने का क्या फीस रहेगा, S T S C O B C और जनरल वालों के लिए एक साल का कोर्स के लिए कितना फीस लगता है वो भी बताने वाला हूँ। और फार्म भरने का मोड क्या है, ऑनलाइन, ऑफलाइन या फिर कॉलेज में आके आपको खुद को जमा करना पड़ेगा या फिर बाई पोस्ट के माध्यम से करना है, और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है उसका भी बताऊंगा, इसकी सैलरी क्या रहेगी वो सारा चीज़ भी मैं इस वीडियो में शेयर करूंगा। बिल्कुल आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए गाइस, इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा इसमें उपलब्ध सीटों की।
जिसमें अभी भर्ती होना है, जिसमें फार्म मंगाया गया है। सबसे पहले Ayurveda pharmacist के तीस सीट है, ये भी कैटेगरी वाइज डिवाइड है, S T, S C, O B C और जनरल के लिए। जनरल के लिए चौदह सीट और ओ बी सी के लिए चार सीट और एस सी के लिए तीन सीट और एस टी के लिए नौ सीट। इस तरीके से ये टोटल तीस सीट हुए जो कि Ayurveda pharmacist के लिए भर्ती होना है। और पंचकर्म सहायक का रहेगा, ये भी सेम रहेगा Ayurveda pharmacist के जैसे, जैसे कि जनरल के लिए चौदह सीट और ओ बी सी के लिए चार सीट, एस सी के लिए तीन सीट और एस टी के लिए नौ सीट। इस तरीके से ये भी पंचकर्म सहायक के भी तीस सीट उपलब्ध है। और इसमें मान लो इस कैटेगरी के कोई कैंडिडेट यहाँ पे एडमिशन नहीं ले पाते हैं या फिर एडमिशन होने के वक्त में उपलब्ध नहीं रहते हैं या फिर कोई फार्म डालता ही नहीं है अपने कैटेगरी के उसमें, तो ये सीट भी कन्वर्ट हो जाएंगे जनरल में। जैसे मान लो एस सी कैटेगरी के तीन सीट उपलब्ध है तो तीनों सीट में कोई कैंडिडेट नहीं आया तो एस टी में कन्वर्ट होगा, एस टी वालों के लिए मौका दिया जाएगा। और एस टी वाला भी कोई सीट नहीं ले रहा है तो वो ओ बी सी में कन्वर्ट होगा, ओ बी सी वाला भी कोई नहीं लेता है तो फिर जनरल में कन्वर्ट होगा, जो कि कोई भी आके भर सकता है, इसमें कोई कैटेगरी मैटर नहीं करता है। जो फार्म आप मतलब आवेदन डालेंगे उसका फीस लगेगा जनरल और ओ बी सी के लिए एक हज़ार रुपया। पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक अगर आप जमा करते हैं तो, यदि आप पच्चीस तारीख के बाद तीस अक्टूबर तक अगर फार्म आपकी पहुंचती है कॉलेज में तो आपको लेट फीस देना पड़ेगा, सौ रुपया एक्स्ट्रा लगेगा जनरल और ओ बी सी वालों के लिए। पहले वही पच्चीस तारीख तक अगर आप भरते हैं तो एक हज़ार लग रहा है, वही अगर आप तीस तारीख तक भरेंगे पच्चीस तारीख के बाद तो आपको ग्यारह सौ रुपये लगेंगे फार्म भरने के। और ये रिफंड नहीं होने वाली, मतलब रिटर्न नहीं होने वाली है, चाहे आपका सिलेक्शन हो चाहे नहीं भी हो, रिटर्न नहीं होगी। और एस टी और एस सी वालों के लिए छः सौ रुपया लग रहा है अगर आप पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक आपका फार्म पाँच बजे शाम तक जमा होता है तो। और यदि आप पच्चीस तारीख के बाद तीस अक्टूबर तक का आप भरे जा रहे हो फार्म को तो उस समय आपको सौ रुपया एक्स्ट्रा लगेगा। इस तरीके से ये छः सौ रुपया लगेगा लेट फीस के साथ फार्म भरने का फीस। और बाई पोस्ट के माध्यम से आपको भरना है, पोस्ट वो भी स्पीड पोस्ट, और जिसमें फीस का डी डी बना के आपको देना पड़ेगा। डी डी आपको बनाना पड़ेगा principal government autonomous Ayurvedic college Raipur के नाम से, जो कि रायपुर के किसी भी बैंक में जमा होने पर स्वीकार्य हो। जैसे ये एक साल का सर्टिफिकेट कोर्स है जिसको करने के बाद आप किसी भी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल जो कि गवर्नमेंट का हो चाहे प्राइवेट का हो उसमें आप जॉब कर पाएंगे, या फिर कोई भी आयुर्वेदा प्रैक्टिशनर रहेंगे जिसका क्लिनिक चलता होगा वहाँ पे आप कर पाएंगे। गवर्नमेंट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स की मैं सैलरी को एवरेज में लेकर के बात कर सकता हूँ। जैसे हम लोग के हॉस्पिटल में जो अभी पंचकर्म सहायक और Ayurveda pharmacist पोस्टेड है उनकी सैलरी स्लिप देखने के बाद मुझे अंदाज़ा लग चुका है कि ये पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार या फिर पच्चीस हज़ार के आसपास का जो भी सैलरी रहेगा, लास्ट पच्चीस हज़ार मान लो, वैसे एवरेज पंद्रह से बीस हज़ार रहता ही है। एक साल के कोर्स के लिए कितना फीस लगेगा S T S C O B C general वालों के लिए, उसका मैं इसमें कैटेगरी वाइज बताने जा रहा हूँ। इसमें आपको ओ बी सी और जनरल वालों के लिए टोटल दस हज़ार रुपया पड़ेंगे, जिसमें प्रवेश शुल्क एक हज़ार और शिक्षण शुल्क छः सौ, लाइब्रेरी फीस पाँच सौ और सिक्योरिटी मनी पाँच सौ और एग्ज़ाम फीस एक हज़ार और एजुकेशनल टूर का पाँच सौ। इस तरीके से ये दस हज़ार रुपया फीस लगेगा ओ बी सी और जनरल वालों के लिए। वहीं एस टी और एस सी वालों के लिए एक साल के कोर्स का फीस लगेगा छः हज़ार, जिसमें से पाँच सौ रुपया आपको प्रवेश शुल्क लगेगा और पच्चीस सौ रुपया आपको शिक्षण शुल्क होती है वो लगेगी और लाइब्रेरी फीस लगेगी आपको पाँच सौ और प्रैक्टिकल लैब वाला फीस लगेगा आपको पाँच सौ और सिक्योरिटी मनी पाँच सौ और एग्ज़ाम फीस लगेगा आपको एक हज़ार और एजुकेशनल टूर का लगेगा आपको पाँच सौ। इस तरीके से ये टोटल हुआ छः हज़ार। और फॉर्म में भरने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, टेंथ और ट्वेल्थ का आपका मार्कशीट होना कंपलसरी है, प्लस आधार कार्ड और आपका आय जाति निवास ये कंपलसरी है, जो कि सक्षम अधिकारी के द्वारा वेरीफाइड होना चाहिए, उसका सील सहित, मतलब उनका सिग्नेचर होना चाहिए, जैसे कि तहसील ऑफिस में बनता है, आप सभी को पता है आय जाति निवास, और या फिर एस डी एम के माध्यम से जो भी बनाए रहते हैं, तो वो सारा चीज़ आपको सबको अप्लाई करना है। और उसमें जो भी लिफाफा में आप भरेंगे तो वहाँ पे आपको मेंशन करना है कौन सा पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हो, कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, उसका अगर मेंशन नहीं करते हैं तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट किया जाएगा। इसमें सिलेक्शन का क्या प्रोसेस है उसके बारे में भी आप सोच रहे होंगे। बायोलॉजी सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए ये स्पेशल कोर्स है। तो सबसे पहले मैं इसमें बताना चाहूँगा, जैसे जिसका यानी कि बायोलॉजी सब्जेक्ट में स्कोर अच्छा रहेगा और टोटल परसेंट जो भी ट्वेल्थ का आपका स्कोर अच्छा रहे तो उसके हिसाब से आपका मेरिट तैयार किया जाएगा। और मान लो दो या तीन कैंडिडेट सेम सेम परसेंट वाले आ गए तो उनका एक बायोलॉजी सब्जेक्ट का स्कोर देखेंगे, किसका सबसे ज़्यादा स्कोर है उसको पहले प्रायोरिटी मिलेगा, और उनका उम्र में डिफरेंस है तो जिसका उम्र ज़्यादा होगा उसको पहले मिलेगा। तो इस तरीके से ये सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा और इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा GAC raipur की वेबसाइट का लिंक, और उसके माध्यम से भी आप जाके जानकारी पूरा ले सकते हैं। कोर्स का फीस आपको कॉलेज में जब एडमिशन होगी उस समय आपको जमा करना है। इसमें मेल फीमेल दोनों बराबर एप्लीकेबल होंगे और इसका एज लिमिटेशन भी इस पी डी एफ फॉर्मेट में मिलेगा आपको। आप डाउनलोड करके एकदम अच्छे से ऊपर से लेकर के नीचे तक कंप्लीट इंफॉर्मेशन को पढ़िए, उसके बाद आपको आवेदन कीजिएगा। और जिस पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं उसको मेंशन करना बिल्कुल मत भूलिए अपने लिफाफे में, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आपका फीस भी रिफंड नहीं होने वाला है। इस तरीके से ये पूरा डिटेल्स रहा है कोर्स का। बिल्कुल इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और मिलते हैं गाइस एक अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Take care and bye bye.